10 नवंबर 1669 को छत्रपती शिवाजी महाराज ने अफसल खान की हुत्या की, जो एक ऐसे कप्टी, हत्यारे और क्रूर आदिल शाही प्रमुक थे। आए देखते हैं कि यह अफसल खान कौन था और उसका व्यक्तित्व क्या था। आफसल खान, जो एक पहार की तरह दिखता है, मूर रूप से भटारानी का बेटा था, जिसे अब्दुल भटारी के नाम से भी जाना जाता है। आफसल खान मुख्य नायक थे। करनाटक में रंदुल्ला खान के नित्रित्व में हुए उस अभियान में, उन्होंने श्रीर, पटना, करनापुरम, मदुरा, कांची और बेदनूर की मंडली को हुराया था। रंदुल्ला खान के एक पत्र में कहा गया है कि अफचल खान की अनुमती अफचल खान की है। जब सिद्धी अंबर नाम के एक नीग्रों ने रानादुल्ला खान के अभियान में शामिल होने से इंकार कर दिया, तो रानादुल्ला खान ने अफसल खान को सिद्धी अंबर के पास भेज दिया. जब सिद्धी अंबर को पता चला कि अफसल खान उसकी ओर आ रहा है तो वह खुद अपने पेड़ों को बंदे हुए खान के सामने दिखाई दिया एक अभियान में अफसल खान ने खुद औरंगजेब को पकरने की कोशिश की लेकिन खान मुहम्मद द्वारा रोग दिया गया था अफसल खान उतना ही विश्वास घाती था जितना वह पराक्रमी था अफसल खान के एक पत्र ने उनकी सजा को दर्च किया जिसमें कहा गया कि उन्हें पीटा जाना चाहिए और प्रतारित किया जाना चाहिए एक शिलालेक में अफसल खान खुद को धर्म का सेवक, मूर्तियों का विद्वनसक और काफिरों को नश्ट करने वाला बताता है अफसल खान के समगर व्यक्तित्व का सटीक अंदाजा लगा सकते हैं अफसल खान उतना ही क्रूर, कप्टी, कटर है, जितना बहादूर है चत्रपती शिवाजी महाराज ने अपनी दूरदर्शिता, राजनीतिक सतर्क्ता, तेजबुति, सटीक योजना और साहस के कारून अफचल खान को हाथी की तरह मार डाला अफसल खान की हत्या एक गौरफ पूर्ण घटना है, जिसने मराठो के इतिहास को बदल दिया और उनका आत्मिश्वास बढ़ाया